Hello guys, welcome to my channel. My name is Abhishek and in today's video we'll discuss what is Caesar cipher. Guys, आपने प्रीवियस वीडियोस में पढ़ा है कि सिमेट्रिक इंक्रिप्शन दो टाइप्स के होते हैं, एक तो होता है हमारा Substitution Techniques और एक होता है Transposition Techniques. Substitution technique में गाइस हमारे बहुत सारे साइफर्स होते हैं। एक तो हमारा मोनो अल्फाबेटिक साइफर होता है, एक पॉली अल्फाबेटिक साइफर होता है, वो हमने प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा you can watch that, I will give the link in the description guys. Guys description में पूरे प्लेलिस्ट की लिंक्स भी गिवन है, you can check that out description box में। ओके, सो हमने डिस्कस किया था गाइस कि Substitution Techniques में आपके बहुत सारे होते हैं, लाइक Caesar Cipher होता है, mono alphabetic cipher, poly alphabetic cipher, उसमें भी दो टाइप्स होते हैं, विग्नेट साइफर और वर्नैम साइफर। फिर प्लेफेयर साइफर होता है, उसका वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं, you can watch that. Hill cipher होता है भी हम उसको आगे डिस्कस करेंगे। तो उनमें से ये एक टेक्निक है हमारी Substitution टेक्निक। और Transposition Techniques में लाइक हमारा Rail Fence टेक्निक क्या होता है वो सब मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो जाकर नहीं देखा है तो देख लो फटाफट से। तो स्टार्ट करते हैं। Caesar Cipher क्या होता है? Caesar Cipher का फर्स्ट ऑफ ऑल इसके दो नेम और होते हैं। It is also called shift cipher और एडिटिव साइफर, ठीक है, इस नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में इस नाम से भी आ सकता है कि इसके इस मतलब ये वाली टेक्निक यूज करके इसको सॉल्व कर दो। सो गाइस इसमें क्या होता है, each letter in the plain text is replaced by a letter corresponding to a number of shifts in the alphabet. What it means is, अगर आपके पास सपोज कोई प्लेन टेक्स्ट है, for an example A B X C, suppose ये आपका प्लेन टेक्स्ट है, इसको आपको कन्वर्ट करना है, तो इसमें हमने क्या बोला है कि प्लेन टेक्स्ट को हम रिप्लेस करते हैं लेटर से corresponding to a number of shifts. अब ये शिफ्ट कैसे डिसाइड करते हैं, ये आपका की डिसाइड करता है। सपोज आपकी की की वैल्यू है थ्री, तो आपको ईच बिट को थ्री से शिफ्टिंग करनी पड़ेगी। अब जैसे हमारा हर एक करस्पॉन्डिंग लेटर के मतलब हर एक लेटर के करस्पॉन्डिंग एक नंबर होता है। सपोज ए से हम स्टार्ट कर रहे हैं ए बी सी डी करके and so on till Z. Okay, A आपका जीरो, ए की वैल्यू आपकी जीरो है, अगर ए आएगा तो उसको जीरो से जीरो बिट से शिफ्ट करेंगे। बी आएगा तो one and two and so on सारी। तो अगर मैंने बोला है कि की थ्री है तो ए का आपका साइफर टेक्स्ट जो आपको बनाना होगा इसका, तो क्या होगा, इसको आप की को थ्री से शिफ्ट करोगे, मतलब ए के बाद बी सी डी, यहाँ पे डी आ जाएगा। बी है आपका तो थ्री से शिफ्ट करोगे वन टू और थ्री, तो यहाँ पे आपका ई की जो वैल्यू होगी वो आ जाएगी that is four. अगर आप मैथमेटिकल टर्म्स में देखना चाहो तो वो देख सकते हो कि ए के करस्पॉन्डिंग जीरो है तो मतलब उसके आगे तीन प्लस कर दो, तो zero plus three three, three के करस्पॉन्डिंग डी है तो डी आ गया। बी की वैल्यू आपकी वन है, वन के वन में आप थ्री की को ऐड कर दो तो फोर आ जाएगा, फोर के करस्पॉन्डिंग वैल्यू ई है, so it will come here. या फिर डायरेक्टली कर लो, जैसे कि बी था तो सी डी और ई तीसरा आ जाएगा, यहाँ पे सी है तो डी ई एफ आ जाएगा आपका, एक्स है तो वाई जेड। अब जेड अगर जैसी हमारी ए बी सी डी खत्म हुई तो उसके घूम के ए से स्टार्ट हो जाएगा, तो एक्स के बाद वाई जेड then ए, तो यहाँ पे ए आ जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ एक एग्जाम्पल समझाने के लिए, तो इसका मीनिंग ये हो गया आपका। Now Caesar cipher, it is a mono alphabetic Caesar cipher, मतलब कि जैसे कि हमारा एक प्लेन टेक्स्ट है, अगर एम के करस्पॉन्डिंग मेरा साइफर टेक्स्ट एक्स जनरेट हो रहा है तो हमेशा एम के बदले एक्स ही मेरा जनरेट होगा। ये हम गाइस पहले पढ़ चुके हैं अपने वीडियोस में, ठीक है। इसका मीनिंग ये हो गया आपका। And it is one of the earliest and the simplest method of encryption technique, ये हो गया आपका। और जो आपका Caesar Cipher है, ये वाली आपकी जो टेक्निक है जूलियस सीजर ने यूज की थी। They use an additive cipher to communicate with their officers. For this reason this additive ciphers are sometimes known as Caesar cipher, इसीलिए इसका नाम Caesar Cipher भी पड़ गया। अब देखते हैं कि उसमें क्या हुआ था। He used a key of three for communication, इसने की को थ्री लिया था कम्युनिकेशंस के लिए। तो जैसे कि मैंने आपको अभी अभी अपना एग्जाम्पल समझाया वो ए बी एक्स सी वाला, अगर आपका प्लेन टेक्स्ट होता है मीट मी, तो फिर अगर आपको इसको थ्री से शिफ्टिंग करनी है तो फिर आप कैसे करोगे, एम के बदले तीन बिट आगे चले जाओगे, एम के बाद एन ओ फिर पी, पी लिख देंगे हम यहाँ पे, ई है तो एफ जी फिर एच, एच तीसरा बिट ही आ गया, ई के बाद एफ जी एच आ गया, फिर से टी है तो U V W, तो डब्ल्यू आ गया आपका, फिर एम है तो एम के बाद तीसरी बिट लिख दोगे, एम के बाद एन ओ पी, फिर ई के बाद E F G H, okay, E के बाद एफ जी एच तो एच आ गया। सिमिलरली अगर आपका जेब्रा है तो अगर आपकी लास्ट डिजिट है तो मैंने आपको बताया ना पूरा ए बी सी डी को आप स्टार्टिंग से लिखना स्टार्ट कर दोगे, तो जेड के बाद ए बी सी, तो थर्ड कैरेक्टर आपका सी हो गया, ई के बाद F G H and so on. तो आपका इस तरीके से Caesar Cipher की टेक्निक होती है, बट एग्जाम में डायरेक्टली मत लिखना वरना फिर मार्क्स नहीं मिलेंगे। सिंपल अगर आपको सिंपल सा क्वेश्चन आएगा, ढाई मार्क्स में भी आता है, तो अगर आप डायरेक्टली लिख दोगे तो मतलब टीचर सोचेगा कि हो सकता है चीटिंग कर दियो, बट फुल मार्क्स तो मुश्किल ही देगा। तो अब हम देखते हैं कि इसका अच्छे से प्रॉपरली लिखना विखना कैसे है। अब जैसे कि हमने समझा भी इसको तीन तीन से शिफ्टिंग कर रहे हैं, तो साइफर टेक्स्ट आपका कैसे जनरेट होगा guys. Cipher text will be equal to encryption. Suppose ये आपका फंक्शन है, इसमें के और पी पास होते हैं। के क्या होता है आपका की वैल्यू, जो मैंने आपको बताया, हम एग्जाम्पल में अभी ऊपर थ्री ले रहे थे, और P is your plain text और your message. So P plus K mod twenty six हमारा साइफर टेक्स्ट को जनरेट करने के लिए होता है। पी आपका क्या होता है, P is your message and K K is your key. तो फॉर एन एग्जाम्पल जैसे कि ये वाला हम देखते हैं, तो P plus के क्या हो रहा था, P हमारा ये है प्लेन टेक्स्ट, एक एक कैरेक्टर को जब हम, हम फेच करेंगे तो M हमारा हो जाएगा P, M की वैल्यू जो भी आपकी रहेगी ए बी सी डी में वो आप लोगे, और K आपका थ्री, तो उसमें थ्री ऐड करोगे और ट्वेंटी सिक्स से डिवाइड कर दोगे, तो जो भी आपकी वैल्यू आएगी उसको आप यहाँ पे कन्वर्ट करके लिख दोगे लेटर के फॉर्म में। तो ये हो गया। अभी हम इसका एग्जाम्पल देखेंगे प्रॉपर। साइफर टेक्स्ट के लिए आपका ये हो गया P plus K mod twenty six, this is for encryption. And जब डिक्रिप्शन करते हो, मतलब उसको साइफर टेक्स्ट को दोबारा से प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो सिंपली आपका P equal to D मतलब हमारा डिक्रिप्शन को बता रहा है यहाँ पे, and K comma C, K हमारा यहाँ पे की हो गया, C हमारा साइफर टेक्स्ट हो गया। तो यहाँ पे हमारा क्या होता है, C minus K mod twenty six, okay, C is your cipher text and K is your key. अब जैसे कि मैं आपको बता रहा था numerical value is assign to each letter, जैसे कि A B C D up till Z है आपका, तो ए की वैल्यू जीरो असाइंड होगी, बी की वैल्यू वन असाइंड होगी, सी की टू, डी की three and so on, Z तक ट्वेंटी फाइव तक हो जाएगा। Okay, so if the crypt analyst crypt analyst और the attacker, जो हमारा अटैकर बंदा है जो हमारा इन्फॉर्मेशन को चोरी करने की कोशिश कर रहा है, अगर उसको साइफर टेक्स्ट पता चल जाता है then he can apply the brute force technique. अब ये क्या होती है मैं आपको अभी बताता हूँ, जस्ट मतलब सिंपल सी मीनिंग ये है ब्रूट फोर्स टेक्निक का कि हर एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन को हम ट्राई करते हैं ताकि हमारा की हमें पता चल सके, मतलब हर एक पॉसिबल तरीके को हम ट्राई करते हैं, एक एक तरीके को, each and every technique. So he can apply the brute force technique to find the plain text by using all the possible twenty five keys. अब मैं आपको बुक में दिखाता हूँ कि कैसे brute force brute force approach काम कर रही है। सो गाइज ये है हमारी ब्रूट फोर्स अप्रोच, ये हमारा है साइफर टेक्स्ट सी और ये आपकी की है। तो हमने क्या पढ़ा था, decryption equal to C minus K mod twenty six करके हम एक एक लेटर एक एक हमारा कैरेक्टर लेंगे और उसकी करस्पॉन्डिंग वैल्यू में उसको कन्वर्ट करेंगे। सो, अगर आपका साइफर टेक्स्ट सपोज हम कैरेक्टर लेते हैं पी सबसे पहले, you can watch, yes zoom कर देते हैं हल्का सा और, अगर ये पी है तो हम के यहाँ पे हमारी वन है, तो C minus K that is P की जो भी वैल्यू आपकी रहेगी उसमें से वन माइनस करेंगे मॉड ट्वेंटी सिक्स। तो उसमें जब भी हम माइनस करेंगे तो उससे प्रीवियस लेटर आएगा, तो उसका प्रीवियस लेटर आपका हो गया ओ, ओ के बाद पी आता है। सिमिलरली जी के बाद एच, जी एच, वी के बाद डब्ल्यू, ओ के बाद पी एंड जी के बाद एच। ऐसी करते करते आप पूरा इसको साइफर टेक्स्ट कन्वर्ट कर लोगे। सिमिलरली आप K equal to two apply करोगे, सी माइनस टू करोगे, मतलब पी की वैल्यू जो भी है उससे दो प्रीवियस डिजिट्स हो जाएंगी, तो एम हो जाता है, एम के बाद एन ओ पी, अच्छा ये एन है, हम इसकी बात कर रहे हैं, एन है तो एन के बाद ओ पी। तो ऐसी करते करते आप सारी टेक्निक एक एक करके की लगाओगे और C minus K mod twenty six करते करते सारी आप पॉसिबल कॉम्बिनेशन ट्राई करोगे, key one two three four five six seven eight twenty five तक पूरे हर एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन को चेक करोगे। And this is what we call as the brute force cryptanalysis of Caesar cipher. मतलब हर एक हर एक की को वो अप्लाई कर रहा है जो हमारा अटैकर है और पता करने की कोशिश कर रहा है कि ये हमारा साइफर टेक्स्ट है कि नहीं है, मतलब साइफर टेक्स्ट के करस्पॉन्डिंग ये प्लेन टेक्स्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता है। अब गाइस जैसे हमारा ये था C minus K mod twenty six, अगर आपकी सी की वैल्यू पी है, पी माइनस वन, अगर हम करते हैं पी माइनस वन, पी की वैल्यू आपकी क्या है मैथ में, मतलब जैसे जीरो वन टू थ्री करा है, पी की वैल्यू आपकी है सिक्स फिफ्टीन, तो fifteen minus of one, one की वैल्यू है आपकी बी, फिफ्टीन माइनस वन सबसे पहले आपका क्या आएगा fourteen, fourteen mod twenty six will be equal to fourteen, तो फोर्टीन के करस्पॉन्डिंग आपकी जो वैल्यू आ रही है वो है आपकी ओ। ओके, तो ऐसे करके आपका कन्वर्ट किया हुआ है। मतलब बात तो वही है, अगर सिंपल हम करें तो एक एक जो हमारा कैरेक्टर है पीछे शिफ्ट हो गया। अगर मैं थ्री की बात करता हूँ तो पी से तीन बिट पहले हो जाएगा, that is M के बाद एन ओ पी, ऐसे करके। तो ठीक है, ये ब्रूट फोर्स अटैक आपका हो गया। इस तरीके से अटैकर सारी हमारी पॉसिबल कॉम्बिनेशन को चेक करके हमारा मैसेज को पता कर सकता है। सो now ये हमने देख लिया गाइस साइफर टेक्स्ट को P plus K mod twenty six और डिक्रिप्शन में C minus K mod twenty six. अब इसका एक छोटा सा एग्जांपल देख लेते हैं फटाफट से। Now guys since it is a part of symmetric encryption technique, तो ऑब्वियसली बात है कि आपकी की एक यूज होगी इंक्रिप्शन के लिए भी एज वेल एज डिक्रिप्शन के लिए भी। तो की की वैल्यू आपकी वन से ट्वेंटी फाइव के बीच में लाई करती है। किसी किसी जगह पे गाइस ये भी दे रखा है कि it is more than zero and less than twenty five, तो मतलब ट्वेंटी फाइव नहीं होगा, बट ट्वेंटी फाइव हो सकता है ना। अगर हमारा सपोज ए है उस पर मैं अगर ए वन की की लगाता हूँ तो ट्वेंटी ए के करस्पॉन्डिंग हमारी एक बिट आगे शिफ्ट हो जाएगी, जैसे कि भी मैंने अपने ब्रूट फोर्स अटैक में हमने समझा था, वन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक बुक में भी मेंशन था, ठीक है। तो के की वैल्यू वन से ट्वेंटी फाइव तक होगी। फिर उसके बाद एग्जाम्पल देखो, मैसेज है सपोज फॉर एन एग्जाम्पल, तो इसको हम कन्वर्ट कर रहे हैं हेलो, मतलब हमारा मैसेज है हेलो, इसको हमें कन्वर्ट करना है साइफर टेक्स्ट में and key given is four. So हम एक एक कैरेक्टर को लेके चलेंगे। जैसे हमने सबसे पहले एच लिया तो cipher text of H equal to P plus K mod twenty six, अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया था। तो पी के करस्पॉन्डिंग जो भी आपकी वैल्यू होगी वो आप लिखोगे, मैं आपको टेबल में दिखा देता हूँ फटाफट से। एंड गाइस हमारे यहाँ पे प्लेन टेक्स्ट है एच, तो H plus K mod twenty six, H की करस्पॉन्डिंग वैल्यू आपकी हो जाएगी सेवन, तो इसलिए मैंने यहाँ पे गाइस सेवन लिया है, प्लस के मेरी फोर है तो इलेवन हो जाएगा। Eleven mod twenty six is eleven, so eleven के करस्पॉन्डिंग आपकी जो वैल्यू होगी एल, तो यहाँ पे एल आ गया इसीलिए। Okay, similarly C of E that is यहाँ पे आपका प्लेन टेक्स्ट है ई, तो ई के ई की जो वैल्यू होगी आपकी, ई की वैल्यू आपकी फोर है, तो फोर प्लस के, के की भी आपकी you can see ई की वैल्यू फोर है। ओके, तो four plus four that is eight, eight mod twenty six आपका एट आ जाएगा। एट के करस्पॉन्डिंग जो आपकी वैल्यू होगी that will be आई, तो इसलिए आई आ गया आपका। Then हमारा तीसरा लेटर कैरेक्टर है एल, तो एल की value plus key that is four, तो एल की वैल्यू आपकी है eleven, eleven plus four will be fifteen, fifteen mod twenty six will again be fifteen, तो फिफ्टीन के करस्पॉन्डिंग जो आपकी वैल्यू है that is P. Okay, fifteen के करस्पॉन्डिंग पी है, तो आपने उसको सिंपली लिख दिया। फिर C of O, last letter है ना हमारा कैरेक्टर ओ, तो ओ के बदले हमने क्या किया, प्लेन टेक्स्ट हमारे यहाँ पे ओ हो गया, तो ओ के करस्पॉन्डिंग आपकी वैल्यू यहाँ पे क्या है, ओ के करस्पॉन्डिंग आपकी वैल्यू है फोर्टीन, सो फोर्टीन प्लस आपकी key four, fourteen plus four eighteen, one twenty six is eighteen, तो एटीन के करस्पॉन्डिंग आपका जो भी कैरेक्टर होगा that is S यहाँ पर, तो आपका वो हो जाएगा। तो आपका साइफर टेक्स्ट कन्वर्ट होने के बाद क्या आएगा इस L I P P S, दो बार मैंने इसलिए नहीं दिखाया, एल के लिए तो सेम ही वैल्यू आनी है, एल एल है तो तो इसलिए आपका आंसर हो जाएगा L I P P S. फिर अगर आपको इसको डिक्रिप्ट करने के लिए भी बोला हुआ है कि मैसेज को पहले आप इनक्रिप्ट करो फिर डिक्रिप्ट करके भी दिखाओ, तो एग्जाम में अच्छे ऐसे प्रॉपरली करके दिखा देना अगर ज़्यादा मार्क्स का क्वेश्चन होता है। सो गाइस अगर हम डिक्रिप्शन करते हैं, सो की हमारी वही रहनी है, सिमेट्रिक इंक्रिप्शन है, that's why L I P P S पे अप्लाई करना है। तो हमारा प्लेन टेक्स्ट अगर हम निकालते हैं तो फॉर्मूला क्या होता है डिक्रिप्शन का, C minus K mod twenty six. Cipher text मतलब आपकी जो ये वैल्यू आएगी, अब सपोज एल के लिए कर रहे हो आप तो L minus four mod twenty six, L की वैल्यू हम टेबल में देखेंगे एंड एल की वैल्यू आपकी है eleven, so eleven minus four mod twenty six that is seven mod twenty six, तो आपका सेवन आ गया। सेवन के करस्पॉन्डिंग आपकी जो भी वैल्यू है यहाँ पे है एच है, तो that's why आपका एच आ गया। सिमिलरली I के लिए करेंगे, I that is I minus four mod twenty six, I के करस्पॉन्डिंग आपकी वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी एट, एट माइनस फोर आपका फोर हो गया, तो फोर आपका आ जाएगा माइनस करके mod twenty six. E four के करस्पॉन्डिंग आपकी वैल्यू है यहाँ पर ई, तो आपका ये आ गया। फिर सिमिलरली पी है, अगर हम यहाँ पे हमारा कैरेक्टर भी पी ही है, सो पी के करस्पॉन्डिंग आपकी जो वैल्यू होगी that is fifteen, fifteen minus four mod twenty six eleven, eleven के करस्पॉन्डिंग आपकी वैल्यू होगी इलेवन, यहाँ पे एल, एल आ गया। सिमिलरली एस करोगे तो एस की वैल्यू आपकी होती है एटीन ये रही, और माइनस फोर फोर्टीन होएगा, फोर्टीन करस्पॉन्डिंग आपका होएगा ओ। तो वही चीज़ है, इसको हमने डिक्रिप्ट किया तो हमारा आंसर वही आ गया हेलो। सो गाइस एग्जाम में आता है तो प्रॉपरली ऐसे करके दिखा देना, P plus K mod twenty six करके encryption and C minus K mod twenty six करके डिक्रिप्शन टेक्निक। अब वहाँ पे यार टेबल में वैल्यूज़ आपको कौन सा याद रहने वाले है, तो सिमिलर सिंपली अगर आपको टेबल गिवन है तो वेल एंड गुड, नहीं गिवन है तो अगर आपको डायरेक्टली भी करना पड़ सकता है तो फिर पी की value plus K, P suppose आपका एच है, एच में आप अगर चार आगे बिट्स बढ़ा देते हो तो एच के बाद आई जे के को स्किप करना है, एल लिख देना है, तो वही आपका एच के बाद साइफर टेक्स्ट बन जाएगा एल। एक हम एग्जाम्पल देख लेते हैं गाइस बुक में forty nine page number.
गाइस उन्होंने बोला हुआ है use the additive cipher with key equal to fifteen to encrypt the message, ठीक है। एडिटिव साइफर भी मिल सकता है, शिफ्ट साइफर भी मिल सकता है और Caesar Cipher लिखा हुआ भी मिल सकता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। की की वैल्यू फिफ्टीन है तो बस अगर हमारे को प्लेन टेक्स्ट जो भी गिवन है, जैसे जैसे कि हम यहाँ पे किस पे काम कर रहे हैं, इस पे हम हेलो पे ही काम कर रहे हैं गाइस, हेलो हमारा हो गया, तो इनकी इसके करस्पॉन्डिंग इसने मैथ जो हमारे वैल्यूज आ रहे हैं वो लिख दिया ऑलरेडी। फिर इंक्रिप्शन में क्या कर रहे हैं, P plus K mod twenty six, इसकी values plus K that is our fifteen mod twenty six, जो भी आपकी वैल्यू आएगी यहाँ पे इसने लिखा है ट्वेंटी टू नाइनटीन, इसके करस्पॉन्डिंग जो आपके साइफर टेक्स्ट की वैल्यूज आएंगी वो यहाँ पे हमने लिख दिया सिंपल। तो आपका साइफर टेक्स्ट बन जाएगा W T A A D. अब इसने यहाँ पे डिक्रिप्शन करके भी दिखाया, वही जो मैंने अभी आपको समझाया वही इसने जो आपका साइफर टेक्स्ट आया इसको एज अ प्लेन टेक्स्ट मतलब यहाँ पे लिया, not as a plain text, cipher text को यहाँ पे लिया, तो C minus K mod twenty six लगाएंगे, सी की वैल्यू आपकी ये सारी होती जाएंगी, की आपकी फिफ्टीन है तो this minus fifteen mod twenty six आपकी ये वैल्यू आ गई। और गाइस जस्ट इन केस आपकी अगर कोई नेगेटिव वैल्यू आती है, फॉर एग्जाम्पल ये वाला case zero minus fifteen is negative fifteen, तो उसको उसमें आप हमेशा पहले फिफ्टीन मतलब ट्वेंटी सिक्स ऐड करोगे, उसको पॉजिटिव बनानी है वैल्यू को आपको, उसके बाद आपको कन्वर्ट करना है। तो zero minus fifteen will minus fifteen, उसमें ट्वेंटी सिक्स ऐड करोगे तो ग्यारह मिलेगा, ग्यारह के करस्पॉन्डिंग आपकी एल होती है, तो वो आपकी यहाँ पे आंसर आ जाएगी। तो गाइस बुक में भी एग्जाम्पल ये हो गया हमारा। So so guys this was all about our Caesar cipher. यहाँ पे मैंने लिखा हुआ भी है कि सी माइनस की अगर आपका नेगेटिव आता है तो उसमें छब्बीस ऐड कर देते हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, नेगेटिव में आप नहीं कर सकते हो। कभी भी आपकी नेगेटिव वैल्यू आती है तो उसको प्लस ट्वेंटी सिक्स करो, फिर उसके बाद मॉड ट्वेंटी सिक्स करना है आपको। सो गाइस जैसे अगर हम ये नेगेटिव केस वाला देखते हैं, अगर सपोज आपका साइफर टेक्स्ट है सी और आपकी की है थ्री, तो सी के करस्पॉन्डिंग आपकी वैल्यू होती है टू, तो two minus three will be equal to negative one, और नेगेटिव वन में आप अगर प्लस ट्वेंटी सिक्स करोगे तो आपकी वैल्यू आएगी ट्वेंटी फाइव, तो twenty five mod twenty six आपका क्या होगा, जेड, मतलब ट्वेंटी फाइव होगा, ट्वेंटी फाइव के करस्पॉन्डिंग आपकी वैल्यू होती है जेड, तो आपका आपको प्लेन टेक्स्ट मिल जाएगा। ओके, सो नेगेटिव वैल्यू है तो add twenty six and then convert it into plain text. So guys this was all about Caesar cipher. Video अच्छी लगी तो लाइक जरूर करके जाना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना भाई के चैनल को।